कि नमस्कार मैं हूँ शिखा तिवारी बहुत-बहुत स्वागत है तिवारी किचन में आप सभी का बेसन के हलवे से शुरुआत करेंगे बहुत दिनों बाद आपकी हमारी मुलाकात हो रही है कुछ टाइमिंग ही ऐसी थी समय नहीं बन मिल पा रहा था कि वीडियो डालू तो फिलाल आज समय मिला है ताइम मिला है तो बिलकुल भी जो नराज है वो खुश हो जाईए और जो खुश है वो और खुश हो जाईए चलिए शुरुआत करते हैं बेसन के हलवे से आसान सी रस्पी है सबसे पहले रेशियो देख लेंगे एक कप के करी बेसन लेना है पतला बेसन के करीब सूची ली है इससे क्या है हलबा दानेदार बनेगा तो बिलकुल टाइम नहीं खराब करेंगे चलेंगे कडाही की तरफ गैस मैंने आन कर दी है सबसे पहले इसमें डालेंगे खी खी मैंने डाल दिया है बहुत अच्छे से इसे हाइफ लेम पे गरम कर लेना है हां बरतन कैसा लेना है मोटे बेस की कडाही कोई पैन आप ले लीजिए क्योंकि काफी देर तक इसे भूनना होता है अगर पतले बेस की रहेगी पतले तले की रहेगी तो बेसन जलने लग चाएगा सबसे पहले दो चमश के करीब सूजी डालेंगे इसके साथ ही बेसन ड बेसन को में इतना ही बूनना है तक इसका कलर चेंज हो चाए हलका चेंज करना है बहुत गहरा वाला चेंज नहीं कर देना है नहीं तो जल जाएगा देखे बूनते काफी कलर चेंज हो गया ऐसा है इसको करीब करीब दस मिनट हो गए भूलते हुए अब क्या करेंगे चीनी डाल देंगे और फ्लेम अभी भी लोही रखनी है अपने उदर मैंने दूसरे बर्नर पर पानी रख दिया गरम होने के लिए अभी फिलाल तीन कप रखा है जिस कप से मैंने बेसन चीनी को मेजर किया था उसी कप से म अब क्या करेंगे इसमें गरम पानी डाल देंगे हां अगर आप इसमें केसर डालना चाहते हैं तो पानी में ही आप उसको केसर को डालके गरम पानी में रखतीजे और पांच से साथ मिनट में वो अच्छे से डिजर्व हो जाएगे काफी अच्छे से घुनाई हो गई है इदर पानी भी गरम हो गया है हाँ अगर आप केसर इसमें डालना चाहते हैं तो उबलते हुए पानी में ही आप केसर भी डाल सकते हैं और अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप फूड कलर डाल सकते हैं और वैसे तो मैं कहूंगी अ कि टो ज्यादा नहीं बस एक पिंच के करीबाब इसमें हन्डी डाल दीजिए इसका लेखा अब क्या-करेंगे में तोख्थोड़ा पानी डालेंगे और whether our flame को पर लेना एक Sindan दमार्पी थोड़ा प्रप्रलाइब रखो फोकि इस में पानी मिला रहें तो उचला कोई है कोई गुठ्टी निंभरेगी अगर आप बिराबर सब्सट्द सकते झाल झाल आए फ्लेम भी रखनी है इसको अच्छे से मिक्स करते रहना है चलाते रहना है इसमें मैंने धाई कप के करीब पानी डाला है तो इसी रेशियो से आप भी बनाएंगे तो आपका भी बिल्कुल ऐसा ही बनेगा पानी अच्छे से अब्जॉब हो गया है अब लेकिन किनारों पे चिपक रहा है तो थोड़े जर और पकाएंगे अब क्या करेंगे थोड़ा सा उपर से घी डाल देंगे यह जमा हुआ घी है खाने वाली जिस स्पून होती है ने वह हीप्ट स्पून है लेकिन जमा हुआ इसको भी मिक्स कर देंगे इसे क्या शाइन आजाएगी थोड़ा देखने में सुन्दर लगता है अगर आप घी नहीं भी डालेंगे ज्यादा उपर से तो कोई से फरक नहीं पड़ेगा टेस्ट में कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि घर में बहुत तरह के लोग होते हैं बच्चे भी होते हैं बजर्ग भी होते हैं तो बजर्ग इतना घी खाएंगे तो उनकी हल्थ खराब हो जाएगी तो इस चीज का अपने ध्यान रखना है तो बस देखें घी डाल दिया और बेसन एकड़ाही अच्छे से छोड कीन हो गई है अब क्या गरेंगे गैस को बंद कर देगे तो लीजे बेसन का हल्वा बिल्कुल रेडी है अब इस पर डाल देंगे कत्रे हुए बादाम पिष्टा काजू कुछ भी डाल दीजे जो आपको पसंद है वो डाल दीजे तो लीजे हल्वा बनकर त्यार है खाने के लिए बेसन का हल्वा वैसे भी बच्चों को अगर सर्दी काम होता है इसमें दिया जाता है बहुत ही फाइदा करता है और आपने रेशियो का ध्यान रखना है पानी मेंने आपको बता दिया है कितना पानी लेना है कितनी जीनी ल यानि बहुत ही perfect recipe बनेगी और बाकी रही इसको भूनने की बास 9-10 मिनट भूनना है बाकी बर्नर पर भी डिपाइंड करता है किस बर्नर में कैसी फ्लेम आरी है कम आरी जादा आरी है तो इसका color change होने तक आपने भूनना है बहुत ज्यादा डाकनी कर देना है हलका ही color change होगा खुश्बू आने लगेगी बस उसके बाद ही बाकी अगला process चुरू कर देना है और दूसरी बात यह है कि मैंने कोई food color का use नहीं किया है हल्दी डालके बनाया है देखिए color बहुत अच्छा है बहुत bright color bright color बना है देखने में खुबसूरत लग रहा है खाने में बहुत बढ़िया है केट के साथ भी बना सकते हैं लेकिए अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक किजे शेयर शियर कीजिए और जाधा से जाधा कमेंट किजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजे तो फिर पर मुलाकात होगी अगले वीडियो में